तो भाई कैसे हैं सब, मुझे लगता है सब ठीक ही होंगे। तो चलिए आज जो हम बात करते हैं वो होगी रेनो Triber की, कि देखिए कि आप उसे एक कमर्शियल व्हीकल या कुछ कैब वगैरह में या अपना सामान को ले जाने में कैसी ये गाड़ी आपको रहेगी और कैसा आपको इसका यूज़ करने में कुछ दिक्कत नहीं होगी। तो सब बातें करेंगे। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कमर्शियल जो अपने बिजनेस यूज़ के लिए इसे ले जाना चाहते हैं कुछ सामान वगैरह। तो देखिए सामान वगैरह की मैं बात करूँ इस गाड़ी के लिए तो एक इसका जो कंपटीशन सामान अगर मैं इससे करूँ करूँ अगर आप जैसे बिजनेस के लिए यूज़ करें तो मारुति की इक्को भी आती है। तो देखिए वो इससे आपको थोड़ी सी सस्ती मिल जाएगी, लेकिन वही बात करें तो इसमें आपको ज़्यादा जो Triber में कुछ अलग सी अच्छी सी फील आएगी अगर आप उससे बात करें, अगर मारुति की इक्को से। बस उसमें 1200 सीसी का इंजन है और जो Triber है उसमें हज़ार सीसी का इंजन है, लेकिन पावर जो आप देखें तो इसमें Triber में आपको ज़्यादा मिलती है। तो अभी बात करें इसके स्पेसिंग की कि आप कैसा इसमें सामान, तो देखिए मैं आपको कहूँगा कि इसके देखिए जो अगर आप पिछली दो सीटें भी अगर निकाल लेंगे जो लास्ट रो है तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस देखने में मिल जाएगा। और बाकी की आगे की दो अभी तक हमने तो इसे नहीं खोला है खुद से, अगर आप इसे खोलेंगे तो बाकी आपको बहुत ज़्यादा इसमें स्पेसिंग देखने को मिल जाएगी। कमर्शियल व्हीकल आप इसे यूज़ करना चाहते हैं और ऐसा चाहते हैं कि देखिए आप अपनी फैमिली के साथ या दोस्तों के साथ इधर उधर जा सकें, मज़े ले सकें, तब ये गाड़ी काफ़ी अच्छी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये बात तो हो गई देखिए कि आप बिजनेस यूज़ के लिए इसे ले रहे हैं। अग और अब अगली बात करें इसके लिए कि देखिए जब आप, आप सामान वगैरह लाएंगे लगाएंगे तो गाड़ी के जो फीडबैक है वो कैसा रहेगा, मतलब इंजन का। तो देखिए आप सामान वगैरह जैसा मर्जी इस पर रख सकते हैं, ऐसी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। बस वेट आपको देखना होगा ध्यान में, कुछ ओवर वेट ना करे गाड़ी में। और अगली बात करें इसमें तो देखिए वही बात आ जाती है कि इंजन की। तो देखिए इंजन इसमें हज़ार सीसी का आपको देखने में मिलता है, तो पावर आपको जो गाड़ी का वेट उसके हिसाब से डालना पड़ेगा, मतलब ऐसी कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, आप अच्छे से इसमें वेट डाल सकते हैं। तो देखिए ये बात हो गई कि कमर्शियल यूज़ के लिए गाड़ी काफ़ी बेहतरीन आपके लिए है। बस आपको ऐसा देखना है कि जो आपके पास सामान है वो आप इस गाड़ी में जो आसानी से फिट कर सकते हैं, मतलब जो आप इधर उधर ले जाएंगे तो वो आपको दिक्कत ना करे गाड़ी के जो पीछे के जो स्पेस से। तो ये बात हो गई कि बस आपको अपना सामान देखना है कि इस गाड़ी में वो आ सकता है या नहीं, आप शोरूम पे देख के ऐसा चेक कर सकते हैं, एक आइडिया सा हो जाता है। और अगली बात करें इसकी कैब के लिए, लोग मुझसे पूछ रहे थे कि कैब के लिए इसे यूज़ करना ठीक होगा। तो देखिए कैब के लिए मैं इसे कहूँ तो कैब इस गाड़ी को आप बना सकते हैं, ऐसी कुछ बात नहीं है इसमें। रेनो ने देखिए अभी तक कुछ जगह पर मुझे लगता है इनकी थोड़ी सी डीलरशिप में अभी कमी है, ज़्यादा जगह पर इनका नेटवर्क अभी नहीं है। तो लेकिन वैसे मुझे लगता है कि अब ये कंपनी अच्छे से ग्रो कर रही है, तो आप जो कैब बनाना चाहते हैं अपने एरिया जिस जगह पर आप रहते हैं तो अच्छे से चेक कर सकते हैं कि वहाँ पर जो रेनो का जो मतलब एजेंसी वगैरह सब कुछ फीडबैक जो इनसे मिलता है इनके साथ, तो वो आप अच्छे से देख सकते हैं उसके हिसाब से।
से ले सकते हैं। तो देखिए ये बात भी है, मैं ऐसा मेरा मतलब है कि देखिए जैसे जिस जगह पर आप रहते हैं और जहाँ पर इसकी एजेंसी है तो वो आपके एरिया से ज़्यादा दूर ना रहे। जहाँ भी आप इसे ट्रैवल करके ले जाना चाहते हैं तो वहाँ पर भी इस गाड़ी का अच्छा जो कंपनी है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आसानी से आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। तो ये बात है कि देखिए जैसे गाड़ी को कुछ होता है तो कंपनी से आप बात करके गाड़ी को आसानी से ला सकते हैं। तो बस ऐसा मेरा कहना है कि सर्विस वगैरह नेटवर्क इसका अच्छा हो। तो देखिए ऐसी बात है जो मैंने पहले बिजनेस के यूज़ के लिए कही, तो उसके लिए भी काफ़ी अच्छी है गाड़ी। बस आपको ये देखना होगा कि आपका जो सामान वगैरह है वो किस तरीके से है और आप कैसे इस गाड़ी में उसको यूज़ करेंगे, मतलब जो सामान होगा वो आप आसानी से इसमें डाल सकते हैं या नहीं। देखिए ये बात हो गई। अगली बात करें कैब की, तो कैब के लिए तो मैं कहूँगा कि हाईवे पे भी आप इसे लेना जा, ले जाना चाहते सात लोगों के साथ, तब भी आप मुझे लगता है ले ही जाएंगे। देखिए अब जैसा इंजन है, जैसा प्राइस आप चुकाएंगे उसके हिसाब से गाड़ी बहुत बढ़िया है, ऐसी बात कोई नहीं है इसमें कि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो देखिए ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए थी। मुझे कमेंट आई थी कि देखिए जो कमर्शियल यूज़ के लिए हम इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो देखिए ये थोड़ी बहुत मैंने आपकी मदद की। तो अगर आपको थोड़ा सा अच्छा लगा हो कि वीडियो में कुछ जानने को मिला तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।